नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह। आज हम बात करेंगे उस सोच की जो भारत में उच्च पद पर भी आसीन होने के बाद ऐसी सोच रखता है जो भारत के विरोध में हो, जो भारत को तोड़ने वाली सोच हो, जो आतंकवाद को समर्थन करती हो। और इसी में दो नाम हैं, एक है जफरुल इस्लाम जो भारत में ही हैं और वो दिल्ली के अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं और वो जो सोच रखते हैं वो तो हम आपको बताएंगे। और साथ में दूसरा नाम आपको हम बता रहे हैं कि मोहम्मद मोहसिन जो अपना हीरो किसे मानते हैं, जो देश को तोड़ रहे हैं, जो देश को कमज़ोर कर रहे हैं, जो कोरोना वॉरियर्स हैं हमें हमारे जो हमारे कोरोना वॉरियर्स हैं वो उन पर हमला कर रहे हैं, उनके हीरोज हैं जी। इसी पर विषय और इसी विषय पर चर्चा के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर पवन त्यागी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। जी नमस्कार सर। जिस तरीके से जफरुल इस्लाम ने कहा कि अगर गल्फ देश जो अरब देश है, अगर मुसलमानों ने शिकायत कर दी तो भारत में आंधी तूफान आ जाएगा, मतलब इनको अपने कानून व्यवस्था पर विश्वास नहीं है, इतने बड़े पद पर हैं, दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं और वहीं पर Kejriwal जिन्होंने ऐसे व्यक्ति को बिठाया है, उनके उनको इस ये चीज़ दिखाई नहीं दे रही या सुनाई नहीं दे रही या फिर तुष्टिकरण की राजनीति के कारण वो मौन हो गए हैं और ये वोट बैंक के लिए समर्थन कर रहे हैं, मौन समर्थन। सर, आप क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, जैसा आपने कहा कि ऐसी सोच वास्तव में हम देख रहे हैं पिछले कुछ दिनों में ऐसे लोग बेनकाब हुए हैं जो इस भारत में भारत की जनता ने, भारत की सरकार ने उस पर भरोसा किया और वो देश के सर्वोच्च पदों पर भी बैठे हैं, लेकिन उनके दिमाग में क्या चल रहा है वो अब जाहिर हो रहा है। जैसे आपने चर्चा की दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन की, ये जो जफर इस्लाम खान हैं, ये कैबिनेट मंत्री का दर्जा होता है, उसको पावर जो मिलती है, और उनको ये काम होता है कि जो अल्पसंख्यक लोग हैं उनके साथ अगर कहीं अन्याय हो रहा है, उनके विकास के लिए, उनकी उन्नति के लिए कुछ योजनाएं करनी है, उसको लागू कराना। लेकिन ये कैसी बात कर रहे हैं? ये कह रहे हैं कि अगर हमने भारत में मुसलमानों पर जो अत्याचार हो रहा है इसके बारे में अरब कंट्रियों को बता दिया तो भारत के अंदर जलजला आ जाएगा। ये जलजला माने उर्दू का शब्द है, इस जलजले का मतलब है कि तबाही आ जाएगी। क्या चाहते हैं वो वो क्या कहना चाहते हैं? पहले तो वो ये बता रहे हैं, क्योंकि वो एक जिम्मेदार पद पर आसीन है, वो ये बता देना चाह रहे हैं दुनिया को कि भारत के अंदर अल्पसंख्यकों पर अत्याचार हो रहा है। क्योंकि जब कोई इतने बड़े पद पर बैठा हो कि वो किसी राज्य का कैबिनेट मंत्री के दर्जे का आदमी हो, तो कोई वो बात बोलता है तो उसका ऑथेंटिकेशन होता है कि ये बोल रहा है तो ठीक ही होगा। तो इसका मतलब वो क्या कहना चाह रहे हैं? इसका मतलब दिल्ली के अंदर अल्पसंख्यकों पे अत्याचार हो रहा है। और मैं आपको बताऊं ये इन्होंने कैसे समय पे ये बयान दिया है, ये क्यों दिया है इस समय पर? ये इसलिए दिया है इस समय पर क्योंकि इस समय दिल्ली दंगों की जांच निर्णायक मोड़ पर है। दिल्ली के जो दंगे हुए थे उसमें ताहिर हुसैन नाम का जो आप आदमी पार्टी का पार्षद, उसमें मेन नाम आया और उसके पीछे पीएफआई का जो हाथ आया, उसके पीछे और आतंकवादी गतिविधियों में यूएपीए कानून लगाया गया। इसी से यहां इन लोगों में बौखलाहट हुई कि ये तो जो आतंकवादी गतिविधि थी, इन्होंने दंगे को नाम हिंदू मुस्लिम देकर के करने की कोशिश की, करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी जलाई, लोगों को मारा गया और इसको ये कवर अप करने की कोशिश कर रहे थे। और ये अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन होने के बावजूद भी, लेकिन ये ऐसा जाहिर कर रहे हैं बार बार इस तरह के बयानबाजी करके कि जैसे कि इनके ऊपर ही अत्याचार हुआ है। और इनकी सोच की वजह से ये पूरी दुनिया में इसको बदनाम तो करना ही चाह रहे हैं, लेकिन ये दिल्ली दंगों में कहीं ना कहीं उन दोषियों को जो पीएफआई के मेंबर हैं, जिनका खुलासा अभी होना बाकी बचा है, जांच अभी चल रही है, इस कंडीशन में यदि कोई इतने बड़े पद का व्यक्ति कोई इस तरह का वक्तव्य देता है, कोई लेख लिखता है, कोई ट्वीट करता है, तो ये उस जांच को भी प्रभावित करने का एक षड्यंत्र है। तो ये ये सोच इसलिए है ताकि वो जो ताहिर हुसैन पर कार्रवाई हो रही है या उनके जैसे और हो रहे हैं, उमर खालिद जैसे लोग जेल में हैं, तो ये नहीं चाहते कि दानिश जैसे लोग, ये चाहते नहीं है कि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हो। और जो कार्रवाई हो रही है ये Public में बयानबाजी करके लोगों को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे आपने देखा होगा पिछले दिनों सीएए के नाम पर सीधा सा एक कानून है जिसमें भारत के किसी भी मुसलमान का कोई लेना देना नहीं है। तीन देशों के लोग आने थे, बड़े क्लियर कट तरीके से हमारे देश के प्रधानमंत्री ने खुद समझाया, लेकिन उसके बावजूद भी इन्होंने लोगों को भड़काया और लोगों को झूठ बोल बोल के क्या कहा कि तुम्हारी नागरिकता चली जाएगी, तुमको खाने को नहीं मिलेगा, तुमको जेल में डाल दिया जाएगा। जो बेचारे भोले भाले लोग हैं जिनका ये आइकन है, वो सोचते हैं कि ये हमारे अग्रणी हैं, इतना बड़ा नेता कि आप देखिए जफरुल इस्लाम खान कौन है, वो वो व्यक्ति है जो इस्लामिक स्कॉलर है। अब इस्लामिक स्कॉलर और वो इतना पढ़ा लिखा, मीडिया से जुड़े हुए बंदे रहे, वो कई किताबें लिखी हैं, लोग सोचते हैं इतना पढ़ा लिखा आदमी है, अगर ये बात बोल रहा है कि लोग जेल में चले जाएंगे, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, तो ठीक ही बोल रहे होंगे। और इसलिए लोगों को सड़कों पर ले जाने में ये कामयाब हो गए।
इसी तरह आज ये फिर साजिश कर रहे हैं और इसलिए इनके ऊपर कार्रवाई भी हुई है। राष्ट्रद्रोह में आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए में इनके ऊपर केस दर्ज जो हुआ है वो दिल्ली सरकार ने इसलिए कार्रवाई की है क्योंकि इस तरह की बयानबाजी से दिल्ली में ये फिर से लोगों को भड़काने का काम कर रहे हैं, क्योंकि कल जब दिल्ली दंगों के दोषियों को जेल में डाला जाएगा और जैसा कि कल एक ऑर्डर हुआ है कि यहां पर जो दंगे में नुकसान हुआ है उसकी भरपाई के लिए वो टीम नियुक्त की गई है, तो कल को जब भरपाई के लिए उनसे मुआवजे वसूले होंगे नुकसान की भरपाई के लिए, तो ये लोगों को भड़काएंगे। ये कहेंगे देखो हमने पहले ही कहा था कि दिल्ली में अल्पसंख्यकों पे सरकार अत्याचार कर रही है और ये देखिए Modi सरकार, ये देखिए भारत का कानून अल्पसंख्यकों पे अत्याचार कर रहा है। तो ये कहीं ना कहीं ये जो कार इन्होंने ट्वीट किया था और फेसबुक पे जो टिप्पणी लिखी थी अपने लेख में, ये लोगों को भड़काने की एक साजिश है। जो ये बोल रहे हैं कि इस्लामिक कंट्रियों में अगर पता चला तो क्या हो जाएगा, तो क्या ये उन इस्लामिक कंट्रियों को अंधा और बहरा समझते हैं, ये मूर्ख समझते हैं? क्या वहां के जो राजा हैं, प्रिंस हैं और जो वहां के प्रधानमंत्री हैं अरब कंट्रियों के, उनको क्या बुद्धि नहीं है कि ये जो कहेंगे वो मान लेंगे? अगर इनके कहने से ही वो मान लेते तो ऐसे तो राग कितने ही मौलाना कब से अलाप रहे हैं कि यहां भारत में अल्पसंख्यकों पे अत्याचार हो रहा है, तो इस्लामिक कंट्री वालों ने तो किसी ने आज तक कुछ बोला नहीं। उन्होंने तो बल्कि Modi जी जब गए तो उनको अनेक कंट्रियों में सम्मान दिया गया, सर्वोच्च सम्मान दिया गया। क्यों दिया उन्होंने सम्मान? क्योंकि वो देख रहे हैं कि 2014 से जब से Modi सरकार आई है, उसके पहले जो सरकारें रही उन्होंने तुष्टिकरण के कारण अल्पसंख्यक वर्ग की वोट तो ली, लेकिन उनके सुधार के लिए, उनके उत्थान के लिए कोई काम नहीं किया जमीनी स्तर पर। आज भी साक्षरता के मुद्दे में सबसे कम अल्पसंख्यक लोग हैं जिनकी साक्षरता दर तीन परसेंट है। उनके जो रोजगार है वो उनके बीच में कम है क्योंकि पढ़ा लिखा वर्ग नहीं है। तो जो अरब कंट्री हैं वो सब ये देख रही हैं कि जब से Modi जी आए हैं उन्होंने सबका विकास सबका साथ जो नारा दिया है वो नारा नहीं है, वो उसको अक्षर से पालन कर रहे हैं और धरातल पर उसकी चीजें दिख रही हैं। Modi जी ने एक बात कही थी कि मैं चाहता हूं कि मस्जिद में या मदरसों में, सॉरी मदरसों में कुरान पढ़ाई जाए, लेकिन एक हाथ में कुरान तो एक हाथ में कंप्यूटर हो, और इसको इंप्लीमेंट करने के लिए बहुत सारे मदरसों में ये इंतजाम किए जा रहे हैं। इससे क्या होगा आने वाले दिनों में, और अभी भी ये रिजल्ट आने लगा है कि जो इस्लामिक शिक्षा पढ़ने वाले लोग थे, आज वो कंप्यूटर की भी नॉलेज प्राप्त कर रहे हैं और इससे उनको आगे आने वाले समय में रोजगार के साधन उपलब्ध हो रहे हैं। तो इस बात को देखते हुए अरब कंट्रियों में तो Modi जी का वर्चस्व बढ़ा है और उन्हों का सम्मान बढ़ा है। और अभी जो कोरोना का टाइम चल रहा है, इस टाइम में आप देखेंगे हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन जिन देशों को दी है उसमें अनेक अरब कंट्रियों भी के भी देश हैं जिन्होंने Modi जी की प्रशंसा की है इस बात पे। और अभी हाल ही में Modi जी ने एक ऐसा निर्णय लिया है कि अरब कंट्रियों ने जो मदद मांगी कि भाई हमारे यहाँ डॉक्टर्स की भी कमी है, तो Modi जी ने जो एक्स आर्मी मैन हैं, जो डॉक्टर्स थे, मेडिकल टीम में थे और यहाँ की नर्सें थी, उनको स्पेशल प्लेन से वहां भेजा है दवाइयों के साथ और मेडिकल इक्विपमेंट के साथ। तो उनका धन्यवाद Modi जी का वो कर रहे हैं अरब कंट्री वाले। ऐसे में ये जो ऐसे जफर साहब हैं कहने वाले, इनकी बात का कोई वजूद नहीं है। ये अपमान कराते हैं अपना भी और इस देश का भी। वो बल्कि उल्टा सोचते हैं दुनिया वाले कि देखिए इतनी बड़ी पोस्ट पे एक व्यक्ति को बिठाया और इतना पढ़ा लिखा व्यक्ति वो किस तरह से भारत सरकार को धमकी दे रहा है। ये एक तरह से उनकी तरह से धमकी थी जिसमें पुलिस ने जो कार्रवाई करी है एक सौ तिरपन ए में, इनको सबक मिलेगा। अब ये सॉरी भी बोल रहे हैं, लेकिन कोई बात मुंह से निकाल दी आपने, आपने अपना मैसेज दे दिया है, इसके खिलाफ, इनके खिलाफ कार्रवाई सख्त से सख्त होनी ही चाहिए और ऐसे लोगों पर ये कार्रवाई होती रहेगी तो इनको बुद्धि ठीक आएगी।
जी बिल्कुल सही कहा आपने, 124 ए और एक सौ तिरपन ए के तहत एफआईआर दर्ज कर ली गई है। लेकिन वहीं बात करें और वहीं पर कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक का एक आईएएस ऑफिसर है जिन्होंने कहा कि तबलीगी 300 से ज़्यादा तबलीगी हमारे हीरो हैं जो ह्यूमैनिटी के लिए प्लाज्मा थेरेपी के लिए प्लाज्मा डोनेट कर रहे हैं। लेकिन ये सबको पता है कि तबलीगी जमात ने क्या किया है। ये वही बात हो गई कि पहले आग लगा दो पूरे देश में, फिर एक कोना बुझाने चले जाओ। और उसके बाद उनको कर्नाटक सरकार में उनको नोटिस भी दे दिया गया है।
जो ये मोहसिन साहब हैं जिनकी आपने बात की, आईएएस अधिकारी, अब आप देख रहे हैं भारत में सबसे बड़ी अगर कोई पोस्ट है तो वो आईएएस होती है और इनके ऊपर जिम्मेदारी है कि ये मंत्रालयों का भी भार संभालते हैं। इनके द्वारा ऐसे कारनामे किए गए थे कि पिछले दिनों जब उड़ीसा में चुनाव था उस दौरान में Modi जी वहां गए थे और आप जानते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री एसपीजी की सुरक्षा प्राप्त हैं, तो वो एग्जेम्प्ट होते हैं कि उनके प्लेन या उनके सामान को चेक नहीं किया जाता, केवल एसपीजी उसको चेक करती है। लेकिन ये साहब क्या हुआ कि अपना मोहसिन साहब उनके हेलीकॉप्टर को चेक करने पहुंच गए थे। इसी बात को लेकर के ये सस्पेंड हुए थे, लेकिन फिर भी बाज नहीं आते क्योंकि विचारधारा क्या है, ये ऐसे लोग जो हैं, जो आईएएस हैं, पीसीएस हैं, ये कुछ लोग हैं जो पूरी कम्युनिटी को बदनाम करने में लगे हैं। आपको ध्यान होगा पिछले दिनों 101 ब्यूरोक्रेट ने पीएम को और कई देश के प्रदेश के राज्यों को, मुख्यमंत्रियों को चिट्ठी लिखी थी। उसमें भी उन्होंने क्या लिखा, उसमें भी उन्होंने यही लिखा कि भाई आप जो है अल्पसंख्यकों को बदनाम कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये तबलीगियों को कवर अप करने की कोशिश है।
इसमें दिल्ली सरकार भी बढ़ चढ़ के भाग ले रही थी और प्लाज्मा थेरी के थेरेपी के नाम पर आपके चैनल ने कल दिखाया कि आरएसएस वालों ने कैंप लगाया और आरएसएस वाले ब्लड डोनेट कर रहे थे, उसको तो किसी चैनल ने नहीं दिखाया आपके चैनल के अलावा। तो क्यों? क्योंकि ब्लड डोनेशन तो बहुत सारे लोग देशभक्त लोग कर रहे हैं, लेकिन वो तबलीगी 20 लाइन में खड़े हो गए, वो किए गए थे ताकि वो तबलीगियों को देशभक्त बताकर, देवदूत बताकर अच्छा साबित कर दें, ताकि उनके जो पाप हैं जो उन्होंने पूरे भारत में कोरोना को फैलाने के लिए किए हैं वो कहीं ना कहीं दब जाएं, क्योंकि उनके खिलाफ अब कार्रवाई सर-, करने का सरकार ने तय कर दिया है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट पहले से ही उन तबलीगियों के खिलाफ रासुका में उनके खिलाफ कार्रवाई कर रही है, लेकिन ये अब भारत के अन्य हिस्सों में भी जहां-जहां से पकड़ में आएंगे इनके वीजा कानून के तहत इन पर कार्रवाई की जाएगी। वहीं इनके संबंध कहीं ना कहीं आतंकवादी संगठन से भी जुड़े हुए हैं। अभी जो इनका मौलाना साद है उसके बारे में पता लगा है कि 125 बैंकों में अलग-अलग उसने खाते खोल रखे थे, जिनसे जो ट्रांजैक्शन आई है वो ट्रांजैक्शन की वो शक के दायरे में है कि कहीं आतंकवादी संगठनों से तो कोई लेना देना नहीं है। जैसे जैसे सरकार इन पे सिकंजा कसती जा रही है, ये सारे वो लोग जो गद्दार हैं देश के, वो छुपे हुए हैं अंदर से, ये बाहर आ रहे हैं निकल करके।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस विषय पर चर्चा के लिए और फिर मिलेंगे अन्य विषयों पर चर्चा के लिए।